चले बरते खबरों में आगे बाद कुंडल को ट्वीक मामले की जिस पर दिग्विजेस सिंग का बयान भी अब सामने आ गया है क्योंकि इनको लेकर के लगतार बीजेपी हमलावार थी अब दिग्विजेस सिंग की तरफ से इस पर रियाक्शन आया है एफायार गर्जोने पर दिग्विजेस सिंग ने बोला की उन्हें जो करना है करें डीजीपी को मैंने अपनी बात से अफगत करा दिया उन्होंने का कि मेरे पास जान्कारी आई थी और इसलिए मेरा फरस था कि मैं अपनी बात पुलिस तक पहुचा दू, अब उन्हें जो करना है वो करें, दिग्विजय सिंग इस पूरे मामले पर ये बात कहते हुए, कुंडल पूर में किस तरीके से इस्तिती बिगड़ सकती है और बजरंग दल पर आरोप लगाते हुए, उन्होंने ये च्वीक किया था जिसको ले क करके अब न सिर्फ बजरंग दल बलकि सीधे-सीधे बीजेपी भी दिग्विजय सिंग को निशाने पर ले चुकी है, लगातार हमले तो हो रहे हैं, लेकिन अब इस पर दिग्विजय सिंग का वायान सामने आया है, मत्रदेश के पूर्व मुख्यमत्री दिग्विजय सिं कुंदर कुंदर को बाले मुख्यमत्री दिग्विजय सिंग कि अब यह चाट्बाले ढद।